नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel civil execution में। और दोस्तों, जब भी वॉल का बोर्ड मेकिंग करते हैं या फिर वॉल की शटरिंग आप फिक्स करते हैं, किसी का कमेंट आया था कि वॉल की शटरिंग स्पेशली डिजाइन बनाया जाए और डिजाइन बताया जाए, हमारे चैनल के थ्रू आपको ये बिल्कुल फ्री नॉलेज मिलती है, साइट की बिल्कुल प्रैक्टिकल नॉलेज। और कभी-कभी डिज़ाइन की यदि बात करें दोस्तों तो होता क्या है कि बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं साइट पे जिनके लिए इंजीनियर्स ज़्यादा ध्यान नहीं देते। जैसे वर्क का इतना ज़्यादा प्रेशर होता है कि आप डिफरेंट टाइप ऑफ वॉल्स तो करते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब आपके पास बिग या फिर हैवी वॉल होती है तब आप सारी चीज़ों को ध्यान देते हैं और छोटी चीज़ों को ध्यान नहीं देते। मीन्स जो छोटे वॉल होते हैं उनके लिए आप बेफिक्र हो जाते हैं और नतीजा ये होता है कि कहीं ना कहीं से वो बेंड हो जाती है या शटरिंग कहीं से आपकी टूट जाती है, ब्रेक हो जाती है, स्टेजिंग फेल हो जाती है और कंक्रीट का फेस आपका कर्व लेते हुए जनरेट होता है। अब इस कर्व को जनरेट होने के बाद होता क्या है प्रॉब्लम कि जब आप कंक्रीट की फाइनल फिनिशिंग करते हैं तो आपको ग्राइंडिंग करनी पड़ती है, बहुत सारा मेन पावर, बहुत सारी कॉस्ट आपको कंज्यूम करनी पड़ती है इस वॉल को रिपेयर करने में या फिर सही करने में। अब इसका तरीका क्या है दोस्तों, सबसे पहले तो ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो साइट पे काम कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाली है, और जो डिज़ाइन में हैं या फिर जो डिजाइनिंग सेक्शन देख रहे हैं या बिलिंग देख रहे हैं उन इंजीनियर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। ये सारी लिस्ट एक आपको दिख रही है स्लाइड करते हुए, जो कि कितने सारे कांस्टेंट हैं जो कि कैलकुलेट करते हैं और किसके रिपोर्ट के हिसाब से दोस्तों, ये सी I R I A के रिपोर्ट से है। ये चीज़ें मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि कैसे इसकी कैलकुलेशंस हैं और आप प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं, या फिर वॉल की स्पेशल एक डिजाइन प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसमें वॉल की जा सकते हैं कि वॉलर के थ्रू जाएंगे तब आपको कैसे वॉल की डिजाइन करनी है, या आप सिंगल बैटन लगाएंगे या फिर सिंगल सपोर्ट लगाएंगे तब आपको डिजाइन कैसे करनी है। अब दोस्तों वीडियो जरूर पसंद आए तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा ताकि ये नॉलेज बहुतों को मिल पाए और थोड़ा यूजफुल हो पाए। अब यहाँ स्टार्ट करते हैं दोस्तों कि यदि आप लोड कैलकुलेशंस कैसे थे, लोड कैलकुलेशन किया जा चुका था। लोड कैलकुलेशन में 2.9 टन पर मीटर जो वॉल की प्लाई पे लोड आ रहा था, और प्लाई के डिजाइन के बाद जब आप प्लाई पे कोई बैटन लगाते हैं, बैटन से ही आपका प्लाई बोर्ड बनता है, तो ये सेकेंडरी जो बैटन आप यूज करेंगे 50 इंटू सेवेंटी फाइव का बैटन था, ये आपको ध्यान रखना है। ये आपने सारा कुछ कंसीडर किया हुआ है या फिर पिछली वीडियो में भी बताया हुआ था। ढाई सौ एम एम की स्पेसिंग पे उनको लगाना है तो लोड कितना आएगा, point seven two four ton per metre आएगा। क्यों आएगा? 2.9 टन को आप यदि 0.25 से मल्टीप्लाई करेंगे। अब मैं जो नए हैं उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि आपने प्लाई पे जो लोड आ रहा था 1 मीटर बाई 1 मीटर के एरिया का कंसीडर किया था आपने, लेकिन यहाँ क्या कंडीशन हो रही है दोस्तों कि जो एक बैटन की स्पेसिंग आप दे रहे हैं उसकी 250 mm की स्पेसिंग है।
और इस 250 mm के कारण हो क्या रहा है कि जो बैटन है ये अपने दोनों की स्पेसिंग के बीच का लोड और दूसरे और पहले बैटन के बीच के स्पेसिंग के लोड को ही केवल बियर करेगा, प्लाई की तरह नहीं कि पूरा एक मीटर बाई एक मीटर का बियर कर ले। इसी वजह से ये 250 mm का जो एक स्ट्रिप तैयार होगा, मीन्स 250 mm इंटू वन मीटर के स्ट्रिप का ही लोड बैटन बियर करेगा, इसलिए वो लोड प्लाई के लोड को 0.25 मीन्स जो बैटन की स्पेसिंग है उससे मल्टीप्लाई करने पे 0.724 मिल रहा है। अब ये लोड कैलकुलेशन आपने देख लिया दोस्तों कैसे है, और ये भी बताना चाहूँगा कि बैटन की देखिए विड्थ कितनी कंसीडर की गई है, 5 सेंटीमीटर, क्योंकि 5 इंटू सेवेंटी फाइव का बैटन होता है, जिसको आप एकदम इनिशियल लैंग्वेज में दो बाई तीन का बैटन बोलते हैं। ये दोनों इंच में होता है दोस्तों, ये हमेशा ध्यान रखिएगा जो आप बोर्ड मेकिंग करते हैं। अब वॉल के डिजाइन के लिए कौन-कौन से चेक होते हैं दोस्तों, ऑलरेडी मैं बता चुका हूं। बेंडिंग चेक होता है, सीयर चेक होता है, डिफ्लेक्शन चेक होता है। फिर आप कंपेयर करते हैं, कंपेयर करने के बाद अपने डिजाइन कंसिडरेशन को मैच करवाते हैं, यदि मैच करता है तो ठीक है, अदरवाइज कैसे आप रीडिजाइन करेंगे या फिर कब आपको किस कंडीशन में रीडिजाइन करने की ज़रूरत है, ये भी यहाँ पे आपको पता चलने वाला है। अब यहाँ बेंडिंग चेक के लिए देखा जाए तो बेंडिंग चेक में लास्ट वीडियो था, आप बिल्कुल आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। अब जो आज का स्पेशल होने वाला है ये सीयर चेक होने वाला है दोस्तों। अब सीयर चेक के लिए क्या करते हैं दोस्तों कि सीयर चेक के लिए आपको मालूम है कि सिंपली सपोर्टेड एंड कंडीशन में यहाँ पे कैलकुलेशन की जाती है। क्यों की जाती है ये भी मैं आपको बताता हूँ कि जब आप किसी का भी डिजाइन करते हैं, बैटन का या वॉलर का, एक्चुअली उस पर पॉइंट लोड आता है और पॉइंट लोड इतनी जगह पे आता है कि जो कैलकुलेशंस होती हैं सीयर फोर्स निकालने की या बेंडिंग मोमेंट निकालने की, वो बहुत ही ज़्यादा टिपिकल हो जाती हैं और टफ होती हैं। इसलिए सिंपली सपोर्टेड बीम कंडीशन के लिए आपके लिए यूज किया जाता है और इसमें यूडीएल कंसीडर कर लेते हैं उस लोड को। और यूडीएल कंसीडर करने से क्या होता है कि जो आपकी लोड कैलकुलेशंस हैं वो अच्छी हो जाती हैं, ईजी हो जाती हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि यूडीएल के रिगार्डिंग जो भी बेंडिंग मोमेंट आप निकालेंगे वो वैल्यू हमेशा जो पॉइंट लोडेड वैल्यू है उससे ज़्यादा आएगी और इस वजह से आपका जो डिजाइन रहेगा वो ऑलरेडी सेफ रहेगा। इसलिए सिंपली सपोर्टेड कंडीशन के लिए ज़्यादातर यहाँ पे कैलकुलेशंस की जाती हैं। अब सीयर फोर्स के लिए आप कहेंगे क्या होता है, तो सीयर फोर्स के लिए ऑलरेडी आप लोग ने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में पढ़ा होगा, डब्ल्यू एल अपॉन टू होता है। एल अपॉन टू की वैल्यू जो आपका सिंपली सपोर्टेड बीम का स्पैन का डिवाइड किया जाता है और जो डब्ल्यू होता है मीन्स जो लोड उसका मल्टीप्लाई किया जाता है, मीन्स डब्ल्यू एल बाई टू का फॉर्मूला आप यहाँ लगाएंगे और उसकी वैल्यू 217.22 के जी आती है। अब ये ऑलरेडी कैलकुलेटेड है दोस्तों। कैसे कैलकुलेटेड है कि आपने बैटन पे लोड तो निकाल लिया है, point seven two four ton metre आता है, मीन्स ये यूडीएल आपके पास आया जो बैटन पे वर्क कर रहा है। अब इस वैल्यू को L की वैल्यू 600 कंसीडर की गई है। अब 600 कैसे कंसीडर की गई है दोस्तों, ये भी मैं आपको बताना चाहूँगा। अब यहाँ एक बात ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि जो बैटन पे आपने लोड कैलकुलेट किया, मीन्स एक मीटर लेंथ और दोनों बैटन के बीच की स्पेसिंग का आधा आधा जो पार्ट होगा, मीन्स एक बैटन ये पूरे पार्ट का लोड बियर करेगा, दूसरा बैटन जो होगा वो तीसरे बैटन के आधे स्पैन और पहले बैटन के आधे स्पैन का लोड बियर करेगा। इस तरह से आपने लोड कैलकुलेशन निकाल लिया कि इसकी लोड जो बैटन पे आ रही है वो एक मीटर लेंथ और 250 mm की स्पेसिंग का जो भी लोड आएगा प्लाई पे वो बैटन बियर कर रहा है। अब ये बैटन पे आने वाला यूडीएल है, लेकिन जब आप बैटन को सपोर्ट दे देते हैं, जैसे ये दो वॉलर से दिया हुआ है और इन वॉलर की डिस्टेंस कितनी है 600 mm आपने यदि कंसीडर की है, तो इस कंसिडरेशन के रिगार्डिंग जो ये बैटन है ये एक तरह का सिंपली सपोर्टेड बीम का काम करेगा, जो कि एंड सपोर्ट पे ये पहला वॉलर यदि आप कंसीडर करें और ये दूसरा वॉलर कंसीडर करें तो, और इस कंडीशन के लिए जो स्पैन होगा वो 600 mm ही कंसीडर किया जाएगा, इसलिए जो L की वैल्यू है वो 600 कैलकुलेट की गई है। अब ये सीयर फोर्स की वैल्यू आपने निकाल ली। सीयर फोर्स की वैल्यू निकालने के बाद आप सीयर स्ट्रेस निकालते हैं, और सीयर स्ट्रेस कैसे निकलेगा, इस वैल्यू को यदि क्रॉस सेक्शन एरिया जो बैटन का आप दो तीन बैटन का यूज कर रहे हैं उससे यदि डिवाइड कर दें तो आपकी जो सीयर स्ट्रेस की वैल्यू है वो आपकी कैलकुलेट हो जाएगी। अब बात आती है कि ये कैसे होगा, तो नॉर्मली दो तीन का बैटन यूज किया जाता है दोस्तों, दो तीन इंच में बोला जाता है और फाइव सेंटीमीटर और सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ये यहाँ पे डेप्थ और विड्थ होती है। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्रॉस सेक्शन एरिया देखिए thirty seven point five centimetre square आती है। अब इस वैल्यू को जो आपकी two one seven point two K G की वैल्यू आई है सीयर फोर्स की, उसमें डिवाइड देंगे 37.5 से, तब जो वैल्यू आएगी वो 5.79 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर आएगी। और जबकि आईएस कोड के हिसाब से allowable shear stress of wooden battens उनमें 6.4 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर कंसिडरेबल है, मीन्स आप 6.4 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर रेजिस्टेंस वो सहन कर सकता है वुडन बैटन। और आपकी जो कैलकुलेटेड वैल्यू है 5.79 है, जो कि 6.4 से काफ़ी कम है, इसलिए आप कह सकते हैं कि सीयर चेक में आपका बैटन पास हो रहा है। बेंडिंग में आपने चेक देख लिया है कि ऑलरेडी पास हो रही, मीन्स आप जो डिज़ाइन कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं। और इस तरह से कैलकुलेट करके यदि आपने सारी मटेरियल्स को प्रॉपर स्पेसिंग पे लगाया तो आपकी वॉल कभी फेल नहीं होगी। और बाकी जो आगे की चेकिंग्स हैं दोस्तों वो भी मैं वीडियो आपके सामने लेके आता रहूँगा। वॉलर का कैसे करेंगे ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, इसकी स्टेजिंग कैसे होगी, चाहे कितनी भी हैवी वॉल हो वो आप बिल्कुल ईजिली तरीके से कर पाएंगे। तो इस वीडियो में दोस्तों अब इतना ही, अब मुझे विदा दीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो में बने रहने के लिए।